रहे हैं कि Bharatiya Janata Party कहीं न कहीं आरक्षण विरोधी है।
बीजेपी आरक्षण विरोधी है, बैकवर्ड विरोधी है, दलित विरोधी है।
आरक्षण पर बातचीत कर रहे हैं tufani Saroj जी, लेकिन अगला सवाल रहेगा, Samajwadi_party में शिवपाल जी का जब से आगमन हुआ है पार्टी में सक्रियता, कार्यकर्ता भी सक्रिय नजर आ रहे हैं। शिवपाल जी के आने से सर पार्टी की मजबूतियां देखी जा रही है।
भाई अगर कड़ी कड़ी से जंजीर बनती है, आप जानते हैं ना, कड़ी कड़ी जोड़ के जंजीर बनती है।
जी
शिवपाल जी हमारे नेता हैं, तो और शिवपाल जी के आने के बाद निश्चित है कि लोगों को उत्साह है कि
सर, राजभर जी आपसे कहीं न कहीं गठबंधन में भी थे, लेकिन गठबंधन से निकलकर इतना तीखा हमला Samajwadi_party पर कर रहे हैं।
हम तो ओम प्रकाश राजभर को जानते नहीं ठीक से, कहाँ के रहने वाले हैं, कहाँ के घर द्वार उनका है, कौन है, मुझे कोई जानकारी ही नहीं है उनको जो है।
जी नमस्कार, आप देख रहे हैं Hindustan ki bat, मैं हूं आपके साथ रमन। हर प्रकार की पॉलिटिकल व क्राइम तमाम बड़ी खबरों को लेकर लगातार हाजिर रहता हूं। तीन बार के सांसद, वर्तमान के विधायक हमारे साथ केराकत से, जनपद जौनपुर से और tufani Saroj जी हैं। सबसे पहले तो सर बहुत स्वागत आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको कि आपने जो है इंटरव्यू लेने का समय निकाला, इसके लिए मैं आभारी हूँ।
आपको भी सर नए वर्ष पे बधाई। और लगातार मैं भी मिलना चाह रहा था, लेकिन किस कारणवश सर नहीं मिला, मुलाकात हो पाती थी। पॉलिटिकल बात लेकर मैं हाजिर हूँ आज। आरक्षण को लेकर सर Samajwadi_party के पॉलिटिकल नेता और राष्ट्रीय अध्यक्ष जी खुद कह रहे हैं कि Bharatiya Janata Party कहीं न कहीं आरक्षण विरोधी है, क्या कहना चाहते हैं सर?
सबसे पहले मैं प्रदेश की जनता को नए वर्ष की बधाई देता हूँ, सभी श्रोताओं को भी नए वर्ष की बधाई देता हूँ। आरक्षण का जो मुद्दा, जो सवाल आया नगर निकाय के चुनाव के संदर्भ को लेकर के, इस मामले में Bharatiya Janata Party का असली चेहरा क्या है उस जनता के सामने आ गया।
जी। जी।
बीजेपी आरक्षण विरोधी है, बैकवर्ड विरोधी है, दलित विरोधी है। अगर कहीं भी इसके दिमाग में रहता कि बैकवर्ड को उसका हक अधिकार मिले जो है, तो सुप्रीम कोर्ट की जो थ्री पॉइंट थ्री जो है त्रिस्तरीय फार्मूला था, उसके तहत तैयारी करके तब चुनाव घोषणा करने की तैयारी की जाती।
जी।
लेकिन सरकार बैकवर्ड को जो है आरक्षण देना नहीं चाहती है। और इसी तरह वो एक टेस्ट था कि देखिए बैकवर्ड समाज का लीडर कोई बोलता है कि नहीं बोलता है। जिस तरह से सिक्सटी नाइन थाउजेंड के भर्ती में जो है बड़े पैमाने में घपलेबाजी की गई, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने उस पर भी सवाल किया विधानसभा में, लेकिन कुछ हुआ नहीं। तो ये Bharatiya Janata Party ये धोखे में डाल करके चुनाव कराना चाहती थी। मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा जिन्होंने ऐलान किया कि अगर पिछड़ों का हक मारा जाएगा तो हम सड़कों पर उतरेंगे।
जी।
उनके इस आह्वान से, उनके इस भावना को देखते हुए Bharatiya Janata Party जो है बैक फुट हुई है और अब फिर से सर्वे कराने का प्रयास कर रही है। यही काम उनको पहले करना चाहिए था। जो सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइन दे दिया है तो उसको आप आठ दस महीना पहले करा के चुनाव कराते, आपको कौन रोक रहा था? सरकार आपकी थी, सब कुछ आपका था, लेकिन आपकी तो मंशा नहीं सही है ना।
आपके दिल में खोट है, आप पिछड़ों को अधिकार नहीं देना चाहते। और ये तो सिर्फ बरगलाने वाली पार्टी, काम पे विश्वास नहीं करती, काम पे वोट नहीं मिलता इनके यहाँ है, सीधा इनका फंडा है कि काम से जनता वोट नहीं देती है, जनता वोट भकाने देती है। इन्होंने दो चुनाव से खूब भकाया, यादव के खिलाफ भड़काया कि Samajwadi_party सरकार बनती सिर्फ यादवों का हित होता है, और हमारे बैकवर्ड भाई इसमें उलझ गए, बहक गए जो है। उनके समझ में आया कि जो हजारों हज़ार बरस से हमारा शोषण किए हैं, जिन्होंने मेरे आरक्षण का विरोध किया, वो मेरे हितैषी कब हो सकते हैं। उन्हें तो डिवाइड एंड रूल करना था, डिवाइड कर दिए जो है। और जनता देख रही है, बैकवर्ड समाज का हर व्यक्ति, हर पढ़ा लिखा व्यक्ति महसूस कर रहा है कि हम ठगे गए, हमारे साथ बहुत बड़ा विश्वासघात हुआ जो है। और जो यादव के खिलाफ माहौल इन्होंने बनाया, इसलिए बनाया कि यादव बैकवर्ड की बैकबोन है।
जी।
उनके दिमाग में है कि जिस दिन यादव राजनीति से समाप्त हो जाएगा, बेदखल हो जाएगा, तो बाकियों को तो ठिकाने लगाने में हमें देर नहीं लगेगी, बाकी तो अपने आप ठिकाने लग जाएंगे।
लेकिन सर Bharatiya Janata Party के जो पॉलिटिकल बैकवर्ड नेता हैं उनका एक ही कहना है कि मंथन किया जा रहा है, आरक्षण खत्म नहीं किया जाएगा। सर क्या कहना चाहते हैं?
मंथन वो तो उनके पास कोई जवाब नहीं है, जनता के बीच में उधर उन्हें भी तो जाना है, कुछ न कुछ बातें बोलें। क्या मंथन कर रहे हो भाई? एक साल से आपका चुन जानते हैं कि अगले अब 2022 लास्ट तक चुनाव करना है, आपने मंथन क्यों नहीं किया? आपने आरक्षण सुनिश्चित क्यों नहीं किया? आप कहाँ थे जो है? अब जब राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने ऐलान कर दिया कि हम सड़कों पर जो है संघर्ष करेंगे, तब आप मंथन करना शुरू कर दिए जो है।
और डिप्टी सीएम सर कह रहे हैं लगातार कोर्ट का फैसला है, उस पर मंथन किया जा रहा है।
डिप्टी सीएम कुछ नहीं, डिप्टी सीएम का मतलब कुछ नहीं है वहाँ पे, जो कुछ भी है मतलब योगी का है।
जी।
डिप्टी सीएम का तो जनता ने जवाब दे दिया था कायदे से जो है, लेकिन ये बैकवर्ड का चेहरा बना करके मौर्य समाज को उन्होंने बैठा दिया है जो है, क्योंकि उनको वोट लेना है।
जी।
जैसे संजय निषाद है बैकवर्ड के नेता, पहले बहुत आरक्षण की बात करते थे, जब उनका बेटा विधायक हो गया, वो विधायक हो गए, एक बेटा एमपी हो गया, सारी कहानी खत्म हो गई, सारा आरक्षण खत्म हो गया, अब कहीं आरक्षण की बात नहीं है।
जी।
तो जितने भी बैकवर्ड के लीडर वहाँ पर हैं, वो जो है हम क्या कहें जो है, किन शब्दों में उनको कहा जाए जो है, वहाँ लीडर नहीं है वो, उनकी लीडर की कोई पहचान नहीं है जो है।
जी।
तो <clears throat> वो अपना जो है,
लेकिन सर मीडिया से खुलकर बयान दे रहे हैं कि इस पे मंथन किया जाएगा, कहीं न कहीं कह रहे हैं कोर्ट का फैसला है, तो सर आप क्या कहना चाहते हैं?
नहीं, मंथन तो करने के लिए आयोग तो गठित किया है उन्होंने, हम कहाँ कर रहे हैं, वो तो मंथन किया जाएगा, लेकिन उन्होंने पहले किया क्यों नहीं? ये तो सोचे कि अगर कोई लीडर बोलेगा नहीं, भाई बीजेपी में जो बैकवर्ड तमाम लीडर वो बोलने वाले नहीं, अगर राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं बोले होते तो चुनाव तब तक प्रक्रिया शुरू हो, चुनाव हो गया होता जो है। तो वो तो राष्ट्रीय अध्यक्ष बोलने के बाद ये मंथन शुरू किए ना, पहले मंथन करने में कहाँ गए थे, कौन सा हिसाब किताब लगा रहे थे, वो मंथन नहीं कर पाए, कहाँ व्यस्त थे जो है।
जी बिल्कुल।
चुनाव होने वाला है, उनको नहीं मालूम है क्या फार्मूला चल रहा है, किस फार्मूला के तहत चुनाव कराना है। तो मंथन तो अब करेंगे ही, वो जानते हैं कि बैकवर्ड जो है जवाब दे देगा, तो मंथन की बहाना करके उनको जो है गुमलाएंगे, क्योंकि जानते हैं बैकवर्ड महक जाता है, फट दे महक जाएगा जो है, वो बरगाने का उनके पास मशीनरी है। Bharatiya Janata Party के पास मूर्ख बनाने की बहुत मजबूत टीम है, बड़ी मजबूत टीम।
जी। आरक्षण पर बातचीत कर रहे हैं tufani Saroj जी, लेकिन अगला सवाल रहेगा, Samajwadi_party में शिवपाल जी का जब से आगमन हुआ है, पार्टी में सक्रियता, कार्यकर्ता भी सक्रिय नजर आ रहे हैं, कुछ बात उस पर भी होगी। और शिवपाल जी के आने से सर पार्टी की मजबूतियां देखी जा रही है।
भाई अगर कड़ी कड़ी से जंजीर बनती है, आप जानते हैं ना, कड़ी कड़ी जोड़ के जंजीर बनती है।
जी।
शिवपाल जी हमारे नेता हैं, पार्टी का, का उनको संगठन का अनुभव है, क्यों नहीं जो है कार्यकर्ता खुश होंगे, हम, हम मजबूत होंगे तो हमारे कार्यकर्ता ही खुश होंगे ना। तो और शिवपाल जी के आने के बाद निश्चित है कि लोगों को उत्साह है कि चलिए जो एक विवाद की बात होती थी, प्रेस वाले, चैनल वाले, टीवी वाले, विपक्ष वाले के, ये एकजुट नहीं है, एकजुट नहीं है, इनका परिवार में मतभेद है, कम से कम वो बात तो ख़त्म हो जाएगी।
जी।
हम लोग इसलिए खुश हैं, कम से कम ये बात कहने का मीडिया वालों का मौका तो समाप्त हुआ कि नहीं, दो जो है मतभेद है लोगों में, इसलिए हम लोग खुश हैं।
सर राजभर जी आपसे कहीं ना कहीं गठबंधन में भी थे, लेकिन गठबंधन से निकलकर इतना तीखा हमला Samajwadi_party पर कर रहे हैं, क्या कहना चाहते हैं सर?
हम तो ओम प्रकाश राजभर को जानते नहीं ठीक से, कहाँ के रहने वाले हैं, कहाँ के घर द्वार उनका है, कौन है, मुझे कोई जानकारी ही नहीं है उनको जो है, उनके बारे में हमारे पास कोई कमेंट नहीं है।
जी। जी।
हाँ
चलिए अंतिम सवाल, ठंड का महीना है और शाम के बेला में इंटरव्यू भी हो रहा है, अंतिम सवाल यही रहेगा, नगर पंचायत का चुनाव अभी डेट क्लियर नहीं है, लेकिन सर से इस बातचीत किया जाएगा, क्या उसका आगे का सिस्टम रहेगा। सर जो नगर पंचायत का चुनाव होने जा रहा है, Samajwadi_party कितना प्रदर्शन कर पाएगी?
नहीं, बहुत अच्छा प्रदर्शन करेगी।
जी।
अभी तो आरक्षण वो लोग कर रहे हैं, चुनाव तो हमको लगता है छः महीने के पहले नहीं हो पाएगा, जब तक ठीक ढंग से उसका परिसीमन नहीं होगा, आरक्षण क्लियर नहीं होगा, हम ज़्यादा से ज़्यादा सीटें जीतेंगे।
जी।
जनता भाजपा के खिलाफ है और ये जो है पूरे प्रदेश देश में सुनता है।
लेकिन सर महानगरों में आज भी सबसे ज़्यादा कब्जा है पार्टी का।
महानगरों में इसलिए कब्जा उनका है कि उनकी सोच के, उनके विचार के लोग ज़्यादा महानगर में हैं, हमारे सोच के विचार के लोग खेत खलियान में हैं, गांव में है जो है।
जी। जी।
अभी जौनपुर में देखिए, हम लोग अगर थोड़ा सा मामला इधर से उधर नौ की नौ सीट जीत गए होते तो हमारे वोटर तो गांव में है, शहरों में हमारे हैं कम हैं जो है, शहरों में हमारे वोटर हैं कम है, गांव में हमारे वोटर ज़्यादा हैं जो है।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। हालांकि आप लोग देखे भी होंगे, विधायकी के चुनाव में लेकर तमाम ऐसे नारे इनके नाम लग रहे थे केराकत में कि तूफानी जी तूफान की तरह चुनाव लड़ रहे हैं और कामयाबी भी पाएँ। बातचीत करने के लिए सर बहुत बहुत धन्यवाद। Hindustan ki bat के साथ मैं रमन, जय हिंद जय भारत।